हेलो स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप रोज़ाना स्टडी का टाइम निकाल रहे होंगे। आज मैं आपको प्रिपोजिशन कराऊंगा। प्रिपोजिशन कोई रूल्स के माध्यम से नहीं समझाऊंगा, एक स्टोरी होगी जिसमें जो वर्ड्स होंगे उनके वर्ब, एडजेक्टिव, नाउन भी एक्सप्लेन करूंगा और साथ में जो प्रिपोजिशन को यूज़ करा गया है। प्रिपोजिशन जब हम यूज़ करते हैं तो हिंदी इसमें एग्जैक्ट मीनिंग निकल आता है कई बार, लेकिन कई बार हमें प्रिपोजिशन इंग्लिश के हिसाब से यूज़ करना होता है, ना कि हिंदी के हिसाब से। दोनों अलग अलग लैंग्वेज हैं। तो शुरू करते हैं स्टोरी को। Ram had returned, past perfect में राम वापस लौटा, टू इंडिया, इंडिया में। शुरुआती ये पैराग्राफ बहुत ही ईजी है। वो आता है मूवमेंट को बतलाता है, जब हम किसी प्लेस की तरफ मूव करते हैं, जैसे ही वेंट टू हाउस, वो हाउस को गया। तो Ram had return to India, Ram India लौटा। रिटर्न यहाँ पे वर्ब है वापस आना। रिटर्न नाउन भी होता है वापसी। फर्स्ट फॉर्म जो है वो नाउन के तौर पे यूज होती है रिटर्न। जैसे एग्जाम्पल इसका, the return of migratory birds, migratory birds की वापसी, return is the sign of spring season, spring season का साइन है। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम, काफी समय बाद, अब्रॉड बाहर से। ये आफ्टर अ लॉन्ग टाइम जो है ये आपको याद करना पड़ेगा। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम, काफी समय बाद, जैसे होता है लॉन्ग टाइम एगो, काफी समय पहले, आफ्टर अ लॉन्ग टाइम काफी समय बाद। ही हैड लेफ्ट इंडिया, उसने इंडिया छोड़ा था। पास्ट परफेक्ट में लीव फर्स्ट फॉर्म होती है वर्ब की, और सेकंड और third form left left. Leave noun भी होता है, छुट्टी के तौर पे यूज करा जाता है। जैसे आई टुक अ लीव, मैंने एक छुट्टी ली। बिफोर क्रिसमस, क्रिसमस से पहले, ये टाइम ऑफ प्रिपोजिशन है, क्रिसमस से पहले उसने इंडिया छोड़ा था। But he could not come, वो नहीं आ सका। अंटिल दीपावली, दीपावली के आने तक, इसमें नॉट का सेंस लगेगा, जब तक कि दीपावली नहीं आई वो नहीं आ सका। Until Deepavali. By the end of next month, अगले महीने के अंत तक। By the end of, by तक, तक का सेंस आ रहा है, बिल्कुल बिल्कुल फिट हो रहा है ये हिंदी में। By the end of next month Ram had thought, Ram ने सोचा, टू स्टार्ट, शुरू करने की। दो वर्ब में, दो वर्ब को हमने इन्फिनेटिव टू से जोड़ दिया। राम ने सोचा स्कूल को शुरू करने की। थोड़ी मुश्किल हो जाएगी अब। ड्यूरिंग हिज स्ट्रगल, अपने संघर्ष के दौरान, ड्यूरिंग दौरान, अपने संघर्ष के दौरान, स्ट्रगल यहाँ पे नाउन है संघर्ष, और वर्ब के तौर पे भी यूज होता है स्ट्रगल, संघर्ष करना, struggle struggle struggle. He realised, past indefinite में उसने रियलाइज करा, सेकंड फॉर्म है रियलाइजेशन, इसका नाउन है होता है। व्हाट प्रॉब्लम्स वुड अकर, कौन सी प्रॉब्लम्स माइट अकर, कौन सी प्रॉब्लम आ सकती हैं। मॉडल यूज हुआ, माइट संभावना के लिए आता है, अकर होता है होना, हैपन के तौर पे यूज करा जाता है, इसका नाउन होता है अकरेंस।
अकर होता है होना, हैपन की अगर यूज करा कौन सी समस्याएँ हो सकती हैं, हैपन, और इसका नाउन होता है अकरेंस, घटना के तौर पे यूज करा जाता है अकरेंस। तो अगर आपको अकर याद है होना, हैपन, तो अकरेंस इसी से बनता है अकरेंस। डिस्पाइट बावजूद, ऑल हर्डल्स सभी बाधाओं के बावजूद, हर्डल यहाँ पे नाउन है, सभी बाधाओं के बावजूद, डिस्पाइट की जगह आप इंस्पाइट ऑफ यू भी यूज कर सकते हो, इंस्पाइट ऑफ, सभी बाधाओं के बावजूद। हर्डल होता है यहाँ पे नाउन है बाधा, और ये वर्ब भी होता है, वर्ब के तौर पे यूज होता है पार करना, बाधा पार करना। वर्ब के तौर पे इसका एग्जाम्पल है ही हर्डल्ड ओवर द ऑब्स्टेकल्स, रुकावटों को उसने पार करा। हर्डल के सामने ओवर लगाया है, ओवर ऊपर से, उसने ऑब्स्टेकल्स समस्याओं को हर्डल ओवर पार करा। हर्डल ओवर वर्ब के तौर पे यूज हुआ है, पार करना बाधाओं को। डिस्पाइट ऑल हर्डल्स सभी बाधाओं के बावजूद, Ram kept on climbing up, Ram kept on जारी रहा, क्लाइंबिंग अप ऊपर के लिए आया है, ऊपर चढ़ना, और डाउन के लिए क्लाइंब डाउन होता है। राम केप्ट ऑन, राम ने जारी रहा, climbing up the tree success, सफलता के पेड़ पर चढ़ना जारी रखा। यहाँ पे वर्ड यूज हुआ है केप्ट ऑन, ध्यान रखिएगा दो वर्ड होते हैं, कीप ऑन और गो ऑन। जैसे I went on doing this, मैं इस कार्य को करता रहा, ऑन के बाद में वर्किंग फॉर्म लगाते हैं, I went on doing this. Kept on भी इसी सेंस में यूज करा जाता है, I kept on doing this. Sometimes कभी कभार, ही वॉज स्कैर्ड, पैसिव वॉइस में है, वो डर जाता था, स्कैर होता है डराना, स्कैर्ड डर जाता था, स्कैर्ड से वर्ब बना है, adjective है स्कैरी, स्कैरी मूवीज होती हैं, डरावनी मूवीज, स्कैरी ये adjective होता है scary, S C A R Y. वो डर जाता था पैसिव वॉइस में, लेस्ट कहीं ऐसा ना हो, नॉट इसमें इन्वॉल्व होता है, कहीं ऐसा ना हो, शुड आता है इसके साथ में, लेस्ट ही शुड कहीं ऐसा ना हो कि ही फॉल डाउन वो गिर जाए, द स्टेयर्स ऑफ इग्नोरेंस अज्ञानता की सीढ़ियों से गिर जाए। यहाँ पे बेहतर ही होता सफलता की सीढ़ियों से गिर जाए, the stairs of success. He should fall down lest कहीं ऐसा ना हो, he should fall down the stairs of success, सफलता की सीढ़ियों से गिर जाए। फॉल डाउन की जगह हम यहाँ पे रैन डाउन भी लगा सकते हैं, नीचे की तरफ मूवमेंट को बतला रहा है, वो रैन डाउन नीचे की तरफ ना आ जाए सफलता की सीढ़ियों से, सक्सेस। ही ऑफर डिस्काउंट, उसने पास्ट इंडेफिनिट है, उसने डिस्काउंट ऑफर करा।
Up to fifty percent fifty percent तक अप टू प्रीपोजिशन है। अप टू बतलाता है कि जो डिस्काउंट है वो फिफ्टी परसेंट तक होगा। ट्वेंटी भी हो सकता है थर्टी भी फोर्टी भी फिफ्टी भी हो सकता है। ऑन ऑल बुक्स सभी बुक्स पर ऑन पर के सेंस में यूज़ होगा on all books children can attend children attend कर सकते हैं द वर्कशॉप वर्कशॉप को फॉर फ्री फ्री में। अब देखो मैं के तौर पे इन नहीं यूज़ होगा फॉर फ्री फ्री में फ्री में। यहाँ पे थोड़ा ध्यान रखना होगा फ्री में यूज़ कर सकते हैं। Up to the age of twelve twelve की, बारह की उम्र तक मीन्स दस साल वाला भी, नौ साल वाला भी, आठ वाला भी वह अटेंड कर सकता है। ही ऑलवेज वो हमेशा शोड दिखाता था काइंडनेस दया टुवर्ड्स द नीडी नीडी जो जरूरतमंद लोग थे, उनकी तरफ़ वो दया दिखाता था। नेक्स्ट देखते हैं। नाउ अब he did not want to leave वो नहीं जाना चाहता है फॉर अमेरिका वो अमेरिका के लिए नहीं जाना चाहता था फॉर के लिए। बिल्कुल फिट हो गया। ही ऑफन वह प्राय कभी कभार वॉक्ड चलता था अलोंग द रोड देखो he walked on the road बिल्कुल सही है he walked on the road वो सड़क पर चलता था। अलोंग द रोड का मतलब क्या हो गया? जैसे सड़क घूमी तो खोया हुआ है वो विचारों में और वो सड़क के साथ साथ अलोंग द रोड वो चल रहा है। सड़क जहाँ मुड़ी, वहाँ पे वो भी मुड़ गया। He walked along the road वो सड़क के साथ साथ चलता रहा। लॉस्ट इन थॉट विचारों में खोया हुआ इन थॉट विचारों में, बिल्कुल फिट हो गया हिंदी में लॉस्ट इन थॉट विचारों में खोया हुआ। ही वांटेड अदर्स वो दूसरों से चाहता था कम अलोंग विद हिम उसके साथ साथ आए। आप चाहो तो अलोंग हटा दो, लेकिन ये सेंस थोड़ा सा हल्का सा अलग देता सेम मीनिंग है वैसे। टू कम विद हिम उसके साथ आए टू कम विद हिम और to come along with him उसके साथ साथ आए। एज प्रॉब्लम्स कम अलोंग को हम इस सेंस में कह सकते हैं कि जैसे वो जा रहा है तो उसके साथ साथ चलें। As problems were cropping up problems जो होती हैं पास्ट कंटिन्यूस में क्रॉपिंग अप क्रॉपिंग अप उपज रही थी। क्रॉप होता है फ़सल अप ऊपर की तरफ़ मीन्स जो प्रॉब्लम्स हैं वो उपज रही थी, वो बढ़ रही थी। क्रॉपिंग अप बियॉन्ड परे हिज थिंकिंग उसकी समझ से परे, उसकी सोच से परे जो थी, वो समस्याएँ अब क्रॉपिंग अप उपज रही थी। अब ऊपर की तरफ़ आ गया, उपज रही थी। He was about to quit about होता वाला। दो वर्ब है टू से जोड़ दिया, वो क्विट छोड़ने वाला था। He was about to quit the great work इस बड़े कार्य, महान कार्य को, एक खास वर्क है तो दाग लगा दिया द ग्रेट वर्क महान कार्य को छोड़ने वाला था। बट देन लेकिन तभी ही थॉट उसने सोचा अबाउट बारे में ऑफ़ भी आ सकता है he thought of he thought about उसने सोचा व्हाट डिफरेंस उसने सोचा क्या डिफरेंस वुड रिमेन क्या डिफरेंस रह जाएगा। देखो डिफरेंस से कई सारे वर्ड बनते हैं डिफरेंशिएट वर्ब होता है।
और डिफरेंशिएशन ये भी नाउन है। जब आप दो चीज़ों के बीच में अंतर करो तो उसमें हम डिफरेंशिएशन करते हैं। मैथ्स में और कई जगह यूज होता है स्टडी में डिफरेंशिएशन, अंतर जब दो चीज़ों में करा जाता है, और डिफरेंशिएट अलग-अलग करना, दोनों चीज़ों में अंतर करना। डिफरेंस से बनाए। वुड रिमेन, क्या डिफरेंस रह जाएगा बिटवीन हिम, उसके बीच, एंड हिज स्टूडेंट्स, और उसके स्टूडेंट्स के बीच। इफ यहाँ पे कंजक्शन है, यहाँ पे सेंटेंस को जोड़ा है, कंजक्शन है। इफ ही डिड सो, अगर उसने ऐसा करा, पास्ट इंडेफिनिट में। राम स्टूड फर्मली, राम दृढ़ता से खड़ा रहा, पास्ट इंडेफिनिट में। अगेंस्ट प्रपोजिशन है खिलाफ, ऑल हर्डल्स, सभी बाधाओं के खिलाफ राम दृढ़ता से खड़ा रहा। इन मॉर्निंग, मॉर्निंग समय से पहले हम इन लगाते हैं, बड़े टाइम से पहले, जैसे इन 2009, इन स्प्रिंग सीजन। इसके अलावा जो पार्ट ऑफ टाइम होता है उससे पहले भी हम इन लगाते हैं, जैसे in morning, in evening. Assembly, morning assembly में ही stepped on to the stage, वो स्टेज पर गए, स्टेप्ड ऑन टू, यहाँ प्रपोजिशन हुआ ऑन टू, पास्ट इंडेफिनिट में स्टेप्ड ऑन टू यूज करा जाता है जब हम एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पे जाते हैं। अब यहाँ पे जो राम है वो पहले अलग खड़ा हुआ था, बाद में वो स्टेज की तरफ गया, तो मूवमेंट को बतला रहा ऑन टू द स्टेज, एक लोकेशन से दूसरी तरफ। ही एड्रेस द स्टूडेंट्स, उन्होंने स्टूडेंट्स को एड्रेस करा, दैट दे परफॉर्म्ड, उन्होंने परफॉर्म करा है अबव एक्सपेक्टेशंस, उम्मीदों से अबव, अच्छा, उम्मीदों से अच्छा। बट देयर नॉलेज, लेकिन उनकी knowledge regarding practical life, practical life से रिलेटेड उनकी नॉलेज वॉज बिलो एक्सपेक्टेशन, वो एक्सपेक्टेशन से बिलो नीचे, अबव ऊपर अच्छी और बिलो नीचे। ही नेवर, उन्होंने कभी नहीं, टुक अ डे ऑफ, छुट्टी ली, टुक लेना पास्ट इंडेफिनिट, ऑफ, ऑफ जो होता है कई चीज़ों में यूज़ करा जाता है, जैसे कोई चीज़ खराब हो जाए तो ऑफ, बंद के लिए ऑफ लगाते हैं। यहाँ पे अ डे ऑफ, उन्होंने छुट्टी नहीं ली फ्रॉम स्कूल, स्कूल से, टुक अ डे ऑफ। इसको हम दूसरे तरह से यूज़ कर सकते हैं, जैसे took a leave, take a leave, took a leave, छुट्टी लेना, और यहाँ पे टुक अ डे ऑफ, उन्होंने एक दिन की भी छुट्टी ऑफ, ऑफ नहीं करा उन्होंने। ही स्पोक, उन्होंने बात करी about the importance of understanding, importance noun है, इसका एडजेक्टिव इंपॉर्टेंट होता है। उन्होंने अंडरस्टैंडिंग, समझ की इंपॉर्टेंस पर बात करी, और कंपैशन, और दया की। कंपैशन नाउन है, इसका एडजेक्टिव होता है compassionate, C O M P A double S I O N A T E, adjective है दयालु, compassionate. You are a compassionate person, you are compassionate. He worked with parents, उन्होंने, राम ने पेरेंट्स के साथ वर्क करा, फॉर द स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के लिए।
Who were जो फॉलिंग बिहाइंड इन स्टडी, जो स्टडी में पीछे रह रहे थे, फॉलिंग बिहाइंड, फॉल गिरना होता है बिहाइंड, जो स्टडी में पीछे रह रहे थे, बिहाइंड पीछे रह रहे थे। दिस स्टोरी, ये स्टोरी टीच अस, हमें पढ़ाती है that we should never go, हमें off, go off the path of determination, determination होता है दृढ़ संकल्प, हमें कभी भी दृढ़ संकल्प के पाथ, रास्ते से गो ऑफ, भटकना नहीं चाहिए। अब भटकने के लिए क्या लगाते हैं हम? स्ट्रे लगा सकते हैं, भटकना। अब यहाँ पे क्या है, गो जाना होता है, लेकिन जब ऑफ आ गया इसका मतलब ये हो गया कि भटकना, आपके जो मंजिल है उससे भटक गए। इसकी अगर हम यूज कर सकते थे we should never stray from the path, हमें नहीं भटकना चाहिए डिटर्मिनेशन, दृढ़ संकल्प के पास से हमें स्ट्रे नहीं होना चाहिए। तो स्टूडेंट्स उम्मीद करूंगा आपको अच्छे तरह से समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।